हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? अगर आप साइंस ग्रेजुएट हैं, खासकर B Sc in physics, chemistry and mathematics, तो निश्चय ही आपको इस वीडियो को अंत तक देखना चाहिए। Indian Oil Corporation Limited में Trade Apprentice के कई पोस्ट की वैकेंसी आई है, जिसमें सिलेक्शन एक Written Test के आधार पर होगा। यह Written Test दो घंटे की होगी और इसमें general knowledge, general English, reasoning, general attitude और Chemistry से रिलेटेड क्वेश्चन मुख्य रूप से पूछे जाते हैं। आप इसके डिटेल एडवर्टीजमेंट को कैसे देख पाएंगे और इसको ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर पाएंगे, इसको इस वीडियो में हम लोग आज देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप गूगल क्रोम को ओपन कर लें एंड गूगल क्रोम में आप लिखें Indian Oil Corporation Limited. तो जब आप Indian Oil Corporation Limited का साइट खुलेगा तो आप यहाँ देखिए H T T P S I O C L dot com. यहाँ पर आप देखें अप्रेंटिसशिप्स पर आप क्लिक करें और जब ये पेज खुलता है अप्रेंटिसशिप्स का तो इसके नीचे आप कर्सर को लेकर जाएं और यहाँ पर देखिए डिटेल एडवर्टीजमेंट यहाँ दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करें। जब डिटेल एडवर्टीजमेंट पर आप क्लिक करेंगे तो ये नया एक पीडीएफ खुलेगा जिसमें कि सारा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि आप किस तरीका से भर सकते हैं, इसको अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन सा पोस्ट खाली है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जो एडवर्टीजमेंट नंबर है गुवाहाटी में, बरौनी में, गुजरात में, हल्दिया में, मथुरा में, Panipat refinery and petrochemicals limited में, दिगबोई में, बंगई बोंगई गांव में एंड पारादीप में, इन सब जगह पर जो है अप्रेंटिसशिप्स का ये एंगेजमेंट के लिए नोटिफिकेशन आया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे आप देख रहे हैं ये Trade Apprentice Attendant के लिए है, जो Operator है, केमिकल प्लांट डिसिप्लिन केमिकल है। यहाँ Qualification आप देख रहे हैं थ्री ईयर्स है, BSc physics, mathematics, chemistry and industrial chemistry. आप यहाँ पर बहुत सारे ऐसे आपके ऑप्शंस हैं जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ भी आप देखें Trade Apprentice Boiler में three years BSc physics, mathematics, chemistry and industrial chemistry, ये सब आपका रेस्पेक्टिव सारे दिए हुए हैं कि कौन-कौन से पोस्ट खाली है और उसका एलिजिबिलिटी ये Qualification क्या है। उसी साथ में दिया हुआ आपके कि कौन-कौन से रिफाइनरी में ये वैकेंसी खाली है और कितने पीरियड का ये ट्रेनिंग होगा। यहाँ पर देखें प्रत्येक रिफाइनरी के अनुसार सीट अवेलेबिलिटी यहाँ पर दिखाया गया है। जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं गुवाहाटी में टोटल नंबर फोर्टीन है और जनरल का सात है। इसी तरीका से कैटेगरी वाइज भी डिवाइड किया गया है। और देखिए Trade Apprentice Secretarial Assistant के जो है यहाँ पर आपका तीन साल का ये खोजता है डिग्री, उसमें या तो बीए भी हो सकता है, बीएससी हो सकता है या बीकॉम हो सकता है। और आप देख रहे हैं उसके सामने में पंद्रह मंथ का आपको ये ट्रेनिंग है और ये सारे वैकेंसी जो सीट्स हैं अवेलेबल है कैटेगरी वाइज।
तो इस तरीक़ा से बहुत सारे ऑप्शंस हैं जहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं इसको। और इसमें जो कुछ बातें ध्यान देने की है कि आपका जो Qualification क्राइटेरिया है वो क्लास ट्वेल्व है, ग्रेजुएट है, डिप्लोमा है और स्पेशली जो साइंस सब्जेक्ट है खास करके Physics, Chemistry, Mathematics वो हो जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये क्वालिफिकेशंस हैं, इसके बारे में आप जान सकते हैं। जहाँ तक एज लिमिट की बात है तो इसमें 18 साल से 24 साल के ही बीच में के जो स्टूडेंट्स होंगे वही भर सकते हैं। हाँ, गवर्नमेंट गाइडलाइंस के अनुसार आपको S C, S T and O B C category के में कुछ छूट दिया जाता है, जैसे गवर्नमेंट देता है, गवर्नमेंट का जो गाइडलाइंस है उसी के अनुसार यहाँ भी आपको एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा। उसी तरीका से रिजर्वेशन भी है, रिजर्वेशन भी जो गवर्नमेंट का नॉर्म्स के अनुसार है उसी के अनुसार ये दिया गया है लगभग, और आपको इसमें भी छूट मिल जाता है अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो। तो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसका जो लास्ट डेट उसको रखा गया है इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस तक ये फुलफिल होना चाहिए। इसी तरीक़ा से सिलेक्शन मेथोडोलॉजी आप देखते हैं, जैसा कि हमने बताया था कि दो घंटे का टेस्ट होता है, दो घंटे ड्यूरेशन यहाँ पर देखें टू आवर्स जो Written Test है अब टू आवर्स ड्यूरेशन का होता है और उसमें डिफरेंट टाइप्स के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो जनरली जनरल नॉलेज और एप्टीट्यूड वगैरह से ही पूछे जाते हैं। उसी तरीक़ा से आपको बाद में जब आप सेलेक्ट हो जाते हैं इसमें तो आपको Document Verification भी करवाया जाएगा और Document Verification करवाने के बाद आपको आ, मेडिकल फिटनेस का सर्टिफिकेट भी मांगा जाएगा और तब जा कर के आपको इंगेजमेंट की बात होती है। तो ये सारे आप इस एडवर्टीजमेंट में देख सकते हैं, सारे जो इन्फॉर्मेशन है। इसमें अप्लाई कैसे करेंगे, अप्लाई इसका जो करना है वो ऑनलाइन अप्लाई करना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। कैसे करना है अभी हम आपको बताते हैं ऑनलाइन अप्लाई कैसे होगा। इस पर हम लोग थोड़ा कुछ इम्पोर्टेंट ये देखिए कुछ कॉन्टैक्ट नंबर से आपको कहीं दिक्कत हो तो आप बात कर सकते हैं। यूनिट जो है, जो भी रिफाइनरी है, गुवाहाटी रिफाइनरी है, बरौनी रिफाइनरी है, गुजरात रिफाइनरी है, सबका यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी दिया हुआ है। अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम हो तो डायरेक्टली आप कॉल कर सकते हैं, खासकर वर्किंग आवर में। और ये देखिए कुछ Important Dates हैं जिसको कि ध्यान रखने की ज़रूरत है। ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है बाईस दस दो हज़ार इक्कीस को ही ओपन हो गया था, यानी आपके पास अब ज़्यादा दिन नहीं बचा है, मुश्किल से दस दिन का टाइम है। चूँकि देखिए बारह जो नवंबर है 2021 को ये ऑनलाइन एप्लीकेशन का लास्ट डेट है, यानी कि पाँच बजे शाम तक ही आप भर सकते हैं। और इसके बाद आप यहाँ देखेंगे जो Admit Card डाउनलोड करने का भी आपका टाइम दिया हुआ है। साथ ही टेंटेटिव जो डेट है Written Test का वो 21 नवंबर रखा गया है, यहाँ पर जो देख रहे हैं तो 21 नंबर को हो सकता है कि इसका Written Test होगा। और उसके बाद जो टेंटेटिव डेट जो है Written Test के रिजल्ट का पब्लिकेशन का वो चार दिसंबर है और तेरह दिसंबर से लेकर बीस दिसंबर तक आपका डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन हो सकता है। तो इस तरीका से आप देख रहे हैं और ये आप यहाँ पर आप जा करके Indian Oil Corporation Limited के साइट पर जा कर के आप इस तरीक़ा से डिटेल एडवर्टीजमेंट देख सकते हैं। जहाँ तक ऑनलाइन अप्लाई करने की बात है तो आप वापस आइए और जो हमने यहाँ अप्रेंटिसशिप्स में जो क्लिक कराया था, यहाँ पर नीचे आप देखेंगे तो लिखा हुआ click here to apply online, तो यहीं पर आपको क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे अप्लाई ऑनलाइन पर तो एक नया पेज खुलेगा जिसमें कि कई सारे डिटेल्स मांगे जाएंगे। आपको कई चरण में इसको अप्लाई करने होते हैं। और एक बात ध्यान रखने की है कि आप इन सब में से कोई एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आप मान लीजिए कि किसी को एक को हम ऑप्ट करते हैं, कोई भी इसमें आप देख लीजिए यहाँ पर इतने सारे दिया हुआ है। मान लीजिए हम Secretarial Assistant को ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर क्लिक करना होगा और आपको प्रोसीड कर देना होगा। अब आप यहाँ पर देखिए कि सारे इसमें जो है जो Trade Apprentice Secretarial Assistant को आपने ऑप्ट किया है और इसके अंतर्गत इतने रिफाइनरी है, आपको किसी एक रिफाइनरी के लिए अप्लाई करना है। सपोज that कि हम यहाँ पर बरौनी रिफाइनरी को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ेगा बरौनी रिफाइनरीज में। अब बरौनी रिफाइनरीज यहाँ पर आपका आ गया इसमें। अब हम क्या करेंगे, इसको प्रोसीड कर देंगे। जब प्रोसीड करेंगे तो अगला पेज खुलेगा और यहाँ पर इस पर हम करेंगे अप्लाई नाउ। अब जब यहाँ पर नया पेज खुला तो ये इंस्ट्रक्शंस का पेज है, आप इसको पढ़ लीजिए अच्छे ढंग से। अगर नहीं पढ़ना है तो आप आगे यहाँ पर नेक्स्ट करें। नेक्स्ट करेंगे तो इस जगह पर आपका एक पर्सनल डिटेल का कॉलम खुलेगा। इन सारे डिटेल्स को आपको इसको भर देना है, यहाँ पर अपलोड कर देना है फोटो को और यहाँ पर सिग्नेचर को अपलोड कर देना है जो फॉर्मेट में मांगा गया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर फॉर्मेट जो दिया गया टेन के बी के आसपास, तो इसको कर देंगे। जब आप इसको पर्सनल डिटेल्स को अप्लाई कर देंगे तो अगला यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद Qualification खुलेगा, फिर इसके बाद नेक्स्ट करेंगे एक्सपीरियंस का कॉलम खुलेगा, फिर इसके बाद नेक्स्ट करेंगे तो फी डिटेल्स आएगा कि आपको फी जो देना होगा उसको अप्लाई करना है। और लास्ट में जब आप सबमिट कर देंगे, सबमिशन बटन पर क्लिक करेंगे तो फाइनली आपको उधर से मैसेज आ जाएगा कि your application has been submitted, तो आपका इस तरीका से अप्लाई हो जाएगा। तो स्टूडेंट, अगर अप्रेंटिसशिप का एंगेजमेंट आपसे कंसर्न रखता है तो फटाफट ऑनलाइन अप्लाई कर लीजिए। अगर कुछ विशेष जानकारी चाहिए होगा तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखें। Thank you.